लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं की तरफ से जोरों शोरों से प्रचार किया जा रहा है, लेकिन अब हर किसी के मन में ये सवाल है कि आखिर इंडिया गठबंधन का क्या होगा, क्योंकि पश्चिम बंगाल की बात करें, ममता बनर्जी पहले से ही विड्रॉल कर चुकी हैं। उन्होंने अपनी तमाम सीटों पर जो है टीएमसी के विधायकों को उतार दिया है और साफ तौर पर यह कहा गया कि देखिए हमारे ही प्रत्याशी जो है वो चुनावी मैदान में उतरेंगे। लेकिन इन सब के बीच में अब इंडिया गठबंधन पूरी तरीके से टूटता हुआ नजर आ रहा है। बिहार की खासतौर पर बात करें तो बिहार में congress और rjd में टूट होती हुई दिखाई दे रही है और वो दो सीटों को लेकर है। देखिए सबसे पहले सीटों की बात कर लेते हैं। देखिए congress ने बेगूसराय और कटिहार सीट पर अपना दावा ठोक दिया। congress साफ तौर पर यह कह रही है कि इस सीट पर हम चाहते हैं कि हमारे प्रत्याशी चुनावी मैदान में उतरे, जबकि rjd ये नहीं चाहती है। congress बेगूसराय से कन्हैया को प्रत्याशी बनाना चाहती है और कटिहार सीट से तारिक अनवर को फिलहाल चुनाव लड़ाना चाहती है, जो अब तक बातें निकलकर सामने आई है। जबकि दूसरी तरफ अगर हम rjd की बात करें तो देखिए बेगूसराय से लेफ्ट और कटिहार से rjd जो है वो अपना लगातार दावा ठोक रखी है। अशफाक करीम को कटिहार से rjd प्रत्याशी बनाना चाहते हैं। तो ये दो सीटें हैं जिनको लेकर अभी फिलहाल तनाव बरकरार है। दोनों पार्टियों के बीच में लगातार बैठकों का दौर जारी, लेकिन अभी ये नहीं समझ आ रहा कि आखिर आगे क्या कुछ होगा। जिस तरीके से एनडीए के तमाम नेताओं की तरफ से लगातार ये बात कही जाती रही है कि इंडिया पूरी तरीके से टूटता हुआ नजर आ रहा है, जो गठबंधन है ये सिर्फ एक नाम का गठबंधन है, क्योंकि अखिलेश यादव और राहुल गांधी के की जब मुलाकात हुई थी उत्तर प्रदेश को लेकर, तब भी इस तरीके की बातें निकलकर सामने आई थी कि seat sharing का फॉर्मूला जो है वो फिलहाल तय होता हुआ नजर नहीं आ रहा और ठीक यही चीजें बिहार में भी हो रखी हैं। अब आप ये समझिए कि बिहार की स्थिति जो है वो किस तरीके की बनी हुई है कि दो सीटों को लेकर congress और rjd में फिलहाल रार है। अब ऐसे में क्या rjd मानती है या congress मानती है, क्या बेगूसराय और कटिहार सीट को लेकर जो विवाद चल रहा है ये सॉल्व हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, क्योंकि लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। तेजस्वी यादव खुद चुनावी मैदान में है, राहुल गांधी लगातार भारत जोड़ो न्याय यात्रा कर रहे हैं, लेकिन इन सब के बीच में ये दो सीटें ऐसी हैं जिनको लेकर बिहार में जो गठबंधन होने वाला है उस वो टूट की कगार पर पहुंच चुका है।